महावी नगर में आबादी शेत्र के बीच लग रहे निजी मोबाइल कंपनी के टावर के विरोध में शेत्रवासी अप सड़कों पर उतर आए हैं मंगलवार को शेत्रवासी ने नियम विरोध में टावर से निकलने वाले रेडियेशन से फैलने वाली विमारियों का हवाला देते हुए कारे रुकवाने की मांग का ग्यापन जिला कलेक्टर को सौपा सहर के माविन नगर में एक नेजी मोबाइल कंपनी के टावर के निर्मान का विरोध करते हुए लोगों ने सड़क पर पर प्रदशन कर टावर निर्मान रोकने की मांग की है मोहले वास्यों ने जिला कलेक्टर हिमान दुकुपता को ग्यापन सौप कर गने आबादी छेतर से मोबाइल टावर का निर्मान कारे रोकने की मांग की मंगलवार को बड़ी संख्वा में महाविन नगर वाश्यों ने कलेक्टरेड के बाहर प्रतशन कर कलेक्टरेड से मुलाकात की और गयापन सौपा ग्यापन में मोहलेवाशों ने बताया कि माहविर नगर के बीप लॉक में एक प्लाट मालिक द्वारा नीजी मॉबाइल कंपनी को तावर लगाने के लिए बुखंड किराय पर देकर अवेद रूप से तावर का निर्मान करवाया जा रहा है उच न्यालाए व उचतम न्यालाए द्वारा आबादी छेतर में टावर स्थापित नहीं किये जाने के सपस्ट आदेश किये गए हैं मोबाइल टावर से निकलने वाली हानिकारक केर्णों से बच्चो और गरबती महिलाओ पर दुस प्रभाव पड़ता है रहवासियों ने ग्यापन देकर मोबाइल टावर आवाश्य कॉलोनी से दूर स्थापित करवाने की मांग की इस दोरान बड़ी संख्या में महले के लोग मौजुद रही मेरा मकान का नमर एडी 31 है और मेरा भड़ोसी एडी 32 हो है वह हमारे बीच की दोनों की दीवार हो पोड़के और उसके उपर जीओ का कोई टावर बना रहा है अब दूरूब से टिगें कैसे मना रहा है कैसी परमिसन ली हो तो जाने में उजी तो परसों बता लगा और मैंकल में बाहर नोगरी करता हूं यहां भी आया और यहां ने कि बाद प्रूश्यों सारे एकर उनों उसको खूब समझाए लेकिन वह समझने की गोशिश नहीं कर अब दिगर है कि महाविन नगर सहर का सबसे पोसिला का है नीजी कमपनी दुवारा जिस स्थान पर टावर लगाया जा रहा है वह स्थान आबादी भूमी से गिरा हुआ है ऐसे में टावर निर्मान का इस स्थान ये लोग विरूद कर रहे हैं मौले के लोगों ने जिस अक्तबा टावर नहीं लगाने की प्रात्ना की थी लेकिन जमीन मालिक ने किसी की नहीं सुनी ऐसे में आब लोग सड़क पर उतर आए है